Welcome on my YouTube channel comp teria. Comp teria YouTube channel पे हम Rajasva Lekhpal और UP triple S C video exams की तैयारी के अंतर्गत Hindi vyakaran के 25 मार्क्स के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए तैयारी कर रहे हैं, जो कि वीडियो में 25 मार्क्स से ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे और लेखपाल में हिंदी के 25 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। इसी क्रम में हम ने पढ़ा था स्त्रीलिंग की पहचान तक, पुल्लिंग स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग की पहचान तक हमने पढ़ा था। जहाँ पे, जहाँ से मैंने वीडियो इनकम्प्लीट था उसके आगे से मैं शुरू कर रहा हूँ। अगर आपने comp teria यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया comp teria यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। comp teria सभी पढ़ें सभी बढ़ें वाक्य के साथ ही अपने कार्य को करता है। सभी पढ़ते रहें सभी बढ़ते रहें। आइए हम स्टार्ट करते हैं स्त्रीलिंग की पहचान। पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाने के लिए जो चिन्ह लगाए जाते हैं वे स्त्री प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे कि कुछ प्रत्यय है बड़ा ई, या, इन, नी, आनी, आइन, आ, इका, इनी या इड़ी। वचन परिवर्तन क्या होता है? संज्ञा शब्दों की रूपावली का अध्ययन करते समय हमने पढ़ा था कि मूल शब्दों में शून्य, ए, अंग, आ प्रत्यय लगाकर बनाए जाते हैं और वचन परिवर्तन के इन्हीं प्रत्ययों के लगने पर निर्भर करता है। जैसे कि ए प्रत्यय लगाकर हम बताते हैं एक वचन से बहुवचन, तो इस तरह से आकारांत शब्दों के अंतिम आ के स्थान पर ए प्रत्यय लग जाता है। जैसे लड़का का लड़के, रास्ता से रास्ते, कमरा, अब आ है तो ये ए बन जाएगा, कमरे, दाना दाने, कपड़ा कपड़े, लोटा लोटे, गधा गधे, बच्चा बच्चे, मुर्गा मुर्गे, भाला भाले, घंटा घंटे और पैसा का बहुवचन होगा पैसे। ए प्रत्यय जोड़कर कैसे बनाते हैं? जब व्यंजनांत, जबकि व्यंजन के अंत में अ हो तो मूल शब्दों में अ स्वर का लोप हो जाता है। अंत में अगर अ होगा तो उसका अ का लोप हो जाएगा और उसके स्थान पर ए, ए के ऊपर चंद्र बिंदु, ए बहुवचन सूचक प्रत्यय लग जाता है। जैसे नहर नहरें, कलम कलमें, सड़क सड़कें, बाह बाहें, बोतल बोतलें, दीवार दीवारें, चीज़ चीज़ें, पुस्तक पुस्तकें, इस प्रकार से। और आकारांत, उकारांत, औकारांत, ये सारे शब्दों में अंतिम स्वर का लोप नहीं होता है। अंतिम स्वर के बाद ए प्रत्यय जुड़ जाता है और अ को ह्रस्व कर देते हैं। जैसे कि महिला महिलाएं, कविता कविताएं, वधू वधुएं और इसके साथ ही साथ माता माताएं, कथा कथाएं, शाला शालाएं, गौ गौए, दवा दवाएं, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो इस प्रकार से हो जाता है। अब आ प्रत्यय जोड़कर कैसे बनाते हैं बहुवचन? तो जब इकारांत संज्ञा शब्दों में आ बहुवचन सूचक प्रत्यय लगता है तो अंतिम स्वर बड़ी ई का परिवर्तन ह्रस्व छोटी ई में हो जाता है और ई और आ के मध्य य व्यंजन का आगम हो जाता है। जैसे कि दासी धन आ धन य धन आ, तो दासियाँ, शक्ति का शक्तियाँ, पंक्ति का बहुवचन पंक्तियाँ, नारी नारियाँ, बुढ़िया बुढ़िया, बुढ़िया में बस या के ऊपर चंद्र बिंदु लग जाएगा तो ये बहुवचन हो जाएगा। लड़की लड़कियाँ, मछली मछलियाँ, रानी रानियाँ, डिबिया, तो डिबिया में भी या के ऊपर चंद्र बिंदु लग जाएगा तो बहुवचन हो जाएगा। गृहिणी गृहिणियाँ, स्त्री स्त्रियाँ, गली गलियाँ, रीति रीतियाँ, नदी नदियाँ, नाली नालियाँ, लकड़ी लकड़ियाँ, टोपी टोपियाँ। और शून्य प्रत्यय जोड़कर भी बनाते हैं। जैसे शून्य प्रत्यय जोड़ने में है कि कुछ संज्ञा शब्द के एक वचन और बहुवचन समान होते हैं, जैसे पानी, प्रेम, प्यार, भय, क्रोध, दान, ये सब के बहुवचन समान है, तो शून्य प्रत्यय से ये बनते हैं। और कुछ शब्दों के बहुवचन बनाने के लिए मूल स्वरों के साथ वर्ग, वृंद, गण, लोग, जन ऐसे समूहवाची शब्द जोड़ दिए जाते हैं। जैसे कि कर्मचारी में कर्मचारी वर्ग हो गया तो कर्मचारी वर्ग हो गया बहुवचन, कर्मचारी हो गया एक वचन। पक्षी का पक्षी वृंद, असभ्य का असभ्य लोग, ये सब बहुवचन इंगित करते हैं। विदवजन और लेखकगण, लेखक का लेखकगण, तो इस प्रकार से बहुवचन भी बनाते हैं। कुछ शब्द हमेशा बहुवचन रूप में प्रयुक्त होते हैं। आंसू, केश, समाचार, दर्शन, प्राण, हस्ताक्षर, बाल, लोग, प्रजा, रोम, होश। और इसी प्रकार जैसे कि आपके दर्शन के लिए लोग इकट्ठे हो गए हैं, उसके प्राण न निकल सके, उनके बाल बहुत घुंघराले, तो ये सब बहुवचन में प्रायः प्रयोग किए जाते हैं। ऐसे संज्ञा शब्द हैं जो हमेशा बहुवचन में आते हैं, जैसे क्रोध है, क्षमा है, छाया है, प्रेम है, जल है, जनता है, पानी है, दूध है, वर्षा है, हवा है, आग है, ये सब एक वचन में ही आते हैं। इस वर्ष वर्षा नहीं होगी, हवा बहुत तेज चल रही थी, वह आग जल रही थी, वहाँ आग जल रही थी, इस प्रकार से ये वचन का हम आकलन करेंगे। सम्मान और आदर दिखाने के लिए हिंदी के एक वचन संज्ञा शब्दों का प्रयोग बहुवचन के रूप में किया जाता है। जैसे माता जी दिल्ली जा रही हैं, गांधी इस देश के राष्ट्रपति थे, अध्यापक कक्षा में पढ़ा रहे हैं। जब वाक्य के जब वाक्य में कर्ता किसी के लिए कुछ कार्य करे तो वहाँ संप्रदान कारक होगा, और जिस वाक्य में देश और काल की चर्चा हो वहाँ अधिकरण कारक होगा। मतलब कि आधार या आश्रय, संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया के आधार का बोध होता है उसे अधिकरण कारक कहते हैं। और कारक के बारे में जानते हैं, कारक क्या होता है? संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप से सीधा संबंध क्रिया के साथ ज्ञात हो वो कारक कहलाता है। कर्ता ने, करण ने, से द्वारा, आपादान से, ये से अलग होने के अर्थ में है, और संबंध का के की रा रे री। और कारक कर्म को संप्रदान के लिए, को के वास्ते के हेतु, अधिकरण में पर के ऊपर, के भीतर के बाद के पहले को, इस प्रकार से। और संबोधन में हे रे और अरे। कर्ता ने अरु कर्म को करण रीति से जान, संप्रदान को के लिए आपादान से मान, काके की संबंध है अधिकरणादिक में मान, रे हे हो संबोधन मित्र धरहु यह ध्यान। यह एक सूत्र है जिससे कि आप स्मरण कर सकते हैं कारक चिन्ह को। शब्द भाषा की इकाई और शब्द की सत्ता वाक्य से बाहर है। दो प्रकार के प्रत्यय है, रूप साधक प्रत्यय, शब्द साधक प्रत्यय। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया के विभिन्न रूपों की रचना होती है रूप साधक प्रत्यय के अंतर्गत। और तत्सम, तद्भव, विदेशी तीनों प्रकार के प्रत्यय मिलते हैं शब्द साधक या व्युत्पादन प्रत्यय में। लड़का, लड़के, लड़कों, लड़कों में शून्य प्रत्यय है लड़का, लड़के में ए है, लड़कों में ओ प्रत्यय है, और लड़कों में ओ प्रत्यय है। ओ मतलब ओ में बिंदु न रहेगा ऊपर, अंक की बिंदु। लड़का और रोटी, तो लड़के, लड़कों, रोटियां, रोटियों, इस प्रकार से बहुवचन बना सकते हैं। कमरा का कमरे, कथा का कथाएं, घर, घोटक, पाठक, सेवक, कमरा, ये सब पुल्लिंग शब्द है। और भालू का बहुवचन है भालुओं, घर का बहुवचन घरों, धोबी का धोबियों, कवि का कवियों। दही जम गया है तो इसमें लिंग होगा पुल्लिंग। दही क्या है? पुल्लिंग शब्द है, दही जम गया है। और दूध उबल चुका है ये भी। और डॉक्टर बुला रहे हैं, ये उभयलिंगी शब्द होगा। संयोजक, परिचायक, पाठक, लेखक, ये सब में इका प्रत्यय है। इका प्रत्यय लगा के बना सकते हैं स्त्रीलिंग। संयोजिका, परिचायिका, लेखिका, पाठिका। और लोटा का बहुवचन लोटे, पैसा का पैसे, बच्चा का बच्चे, मुर्गा का मुर्गे। अब ने कारक देखते हैं, जैसे पूजा ने देवांग को मारा तो इसमें ने कारक होगा। मैं, मैंने, मुझसे, मुझमें, एक वचन। अब पुरुषवाचक सर्वनाम का बहुवचन सर्वनाम क्रमशः, जैसे हम, हमने, हमसे, हमसे, हममें, हमें, ये सब क्या है?
बहुवचन सर्वनाम। और निश्चयवाचक सर्वनाम एक वचन का बहुवचन होगा, जैसे ये, यह का ये, किसी ने, किसी को, किसी पर। अनिश्चयवाचक सर्वनाम एक वचन का बहुवचन, किन्हीं ने, और किसी को का किन्हीं को, और किसी पर का किन्हीं पर। इस प्रकार से हमने बहुत ही सहजता से देखा किस प्रकार से शब्द, रूप, संज्ञा, लिंग, वचन, कारक, परसर्ग, इसके बारे में हमने महत्वपूर्ण चर्चा की। अब हम अगले अध्याय की तरफ अपने कदम बढ़ा रहे हैं और हम पढ़ेंगे अब सर्वनाम के बारे में। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। संज्ञा की पुनरुक्ति को दूर करने के लिए ही सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है। मूल सर्वनाम ग्यारह हैं। हिंदी में जो मूल सर्वनाम है उनकी संख्या ग्यारह है। मैं, हम, तू, तुम, वह, यह, आप, कौन, कोई, जो, शो इत्यादि, ये ग्यारह हिंदी में मूल सर्वनाम है। और प्रयोग की दृष्टि से सर्वनाम के भेद देखें तो पुरुषवाचक, निश्चयवाचक। अब पुरुषवाचक में जैसे उत्तम पुरुष में मैं, हम, मध्यम पुरुष में तू, तुम, अन्य पुरुष में आप, वह, वे। फिर दूसरा होता है निश्चयवाचक। निश्चयवाचक में यह, वह, अनिश्चयवाचक में कोई, कुछ, प्रश्नवाचक में कौन, क्या, संबंधवाचक में जो, सो, और निजवाचक में आप, स्वयं, खुद। पुरुषवाचक सर्वनाम का प्रयोग वक्ता या लेखक स्वयं अपने लिए या श्रोता या पाठक के लिए या किसी अन्य के लिए करता है तो पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाता है। और निश्चयवाचक सर्वनाम में जो सर्वनाम किसी व्यक्ति, वस्तु आदि की ओर निश्चयपूर्वक संकेत करे वह निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है। जैसे वह जा रहा है। अनिश्चयवाचक सर्वनाम जिस सर्वनाम शब्द के द्वारा किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध न हो वह निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे कोई आ रहा है। संबंधवाचक सर्वनाम परस्पर एक दूसरी बात का संबंध बतलाने के लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग होता है उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे करोगे वैसे भरोगे, तो जैसा करोगे वैसा भरोगे, इसमें संबंधवाचक सर्वनाम है। प्रश्नवाचक सर्वनाम, जो सर्वनाम संज्ञा शब्दों के स्थान पर तो आते हैं लेकिन वाक्य को प्रश्नवाचक बनाते हैं, प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। क्या, कौन, इस प्रकार से। निजवाचक सर्वनाम, अपने लिए आप शब्द, अपना शब्द या अपने आप, इसका प्रयोग हो, निजवाचक सर्वनाम है। जैसे तू अपना मन लगा, मैं अपना काम कर रहा हूँ। जहाँ केवल आप शब्द का प्रयोग श्रोता के लिए हो, वहाँ आदर सूचक मध्यम पुरुष होता है। जहाँ आप शब्द का प्रयोग अपने लिए हो, वहाँ निजवाचक होता है। आप, वे, ये, हम, तुम, ये शब्द बहुवचन के रूप में है, लेकिन आदर प्रकट करने के लिए इनका प्रयोग एक व्यक्ति के लिए होता है। आप स्वयं के अर्थ में भी प्रयुक्त होता है। मैं यह कार्य अपने आप ही आप ही कर लूँगा। तो ये सर्वनाम में संज्ञा की भांति लिंग वचन कारक होते हैं, इसमें संबोधन कारक नहीं होता है। कारकों की विभक्ति के साथ सर्वनाम के रूप बदल जाते हैं। जैसे सर्वनाम रूप अनेक, सर्वनाम रूप अनेक, जैसे मैं, मैं का कर्ता होगा मैं मैंने, कर्म होगा मुझको मुझे, करण होगा मुझसे लिए, संप्रदान मुझको मुझे मेरे, अपादान होगा मुझसे, संबंध होगा मेरा मेरी मेरे, अधिकरण होगा मुझमें मुझ पर, वचन होगा ये एक वचन। हम सर्वनाम की बात करें तो हम सर्वनाम में कर्ता में हम हमने, हमको हमें, कर्म में, करण में हमसे लिए, संप्रदान में हमको हमें हमारे। अपादान की बात करें तो हमसे हमारे, संबंध होगा हमारा हमारी, अधिकरण होगा हम में और हम पर, वचन होगा ये बहुवचन। सर्वनाम तुम की बात करें तो इसमें कर्ता होगा तुम तुमने, कर्म होगा तुमको, करण होगा तुमसे, संप्रदान होगा तुमको तुम्हें, अपादान होगा तुमसे तुम्हारे, संबंध होगा तुम्हारा तुम्हारी, अधिकरण में होगा तुमसे तुम पर, और वचन होगा इसका एक वचन। वह सर्वनाम की बात करें तो इसमें कर्ता वह उसने, कर्म में उसको उसे, करण में उससे लिए, संप्रदान उसको उसे उसके, अपादान में उससे उसके, संबंध में उसका उसकी, अधिकरण में उसमें और उस पर, और वचन होगा एक वचन। सर्वनाम वे की बात करें तो कर्ता होगा वे उन्होंने, कर्म होगा उनको उन्हें, करण होगा उनसे लिए, संप्रदान होगा उनको उन्हें उनके, अपादान में होगा उनसे, संबंध होगा उनका उनकी उनके, अधिकरण होगा उनमें उन पर, वचन होगा बहुवचन।
इसके बाद सर्वनाम में देखें तो आप, जिसमें निजवाचक होता है, निजवाचक आप क्या है? निजवाचक सर्वनाम। ऐसा करता है आप, कर्म है अपने को, करण है अपने से, संप्रदान अपने लिए, अपादान अपने से, संबंध होगा अपना, अपनी, अपने अपने पर, अधिकरण होगा अपने में, वचन होगा एक वचन। किस समूह में सभी सर्वनाम प्रश्नवाचक होते हैं? इस समूह में आपको बता रहा हूं, कौन, क्या, किसने, जो, कोई, वह, जिनका, जो, किनका, जिन्होंने, उन पर, उसको। इस प्रश्न का जवाब आप कमेंट सेक्शन में देंगे। अब मैं अगला प्रश्न आपको बता रहा हूं इंपॉर्टेंट सर्वनाम का। जो करेगा सो भरेगा, ये किस प्रकार का शब्द होगा? क्रिया विशेषण होगा, संकेतवाचक सर्वनाम होगा, संबंधवाचक सर्वनाम होगा, गुणवाचक सर्वनाम होगा। जो करेगा सो भरेगा, इसमें जो और सो कैसा सर्वनाम होगा? संबंधवाचक सर्वनाम। मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? मुझे जो है उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष सर्वनाम है। <clears throat> आप भला तो जग भला, इसमें आप जो है कौन सा सर्वनाम है? ये निजवाचक सर्वनाम है। मैं अपने आप वस्त्र साफ कर लेता हूँ, इसमें कौन सा सर्वनाम है? अपने आप, मतलब निजवाचक सर्वनाम होगा। इसी प्रकार से आप प्रैक्टिस करते रहेंगे। comp teria नित्य निरंतर आपके समक्ष Hindi vyakaran के बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर्स और लेक्चर्स लेके आता रहेगा। comp teria का ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो उसको शेयर करें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। अगले बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में फिर आपसे मुखातिब होगा comp teria। फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। जय माँ गंगा, हर हर महादेव।